सेक्शन बी में क्वेश्चन नंबर सेवन है कि prove that the line segment joining the mid points of any two sides of a triangle is parallel to the third side and equal to half of it. तो हमको इसमें प्रूव करना है कि कोई ट्रायंगल है जिसके टू साइड्स के मिड पॉइंट को एक लाइन सेगमेंट जो है ना ज्वाइन कर रहा है, तो जो है थर्ड साइड है ट्रायंगल के उसके पैरेलल होगा, साथ ही साथ उसके हाफ के इक्वल होगा। देखिए इसमें गिवन क्या है, ए बी सी जो ट्रायंगल, ए बी सी एक ट्रायंगल है where E and F are mid points of A B and A C respectively. E और एफ जो है ना मिड पॉइंट है, जो साइड ए बी है और साइड ए सी है। हमको प्रूफ क्या करना है कि जो ई एफ है वो पैरेलल है किसके, बी सी के, E F parallel B C. तो सेकेंड प्रूफ करना है कि ई एफ जो है ना वो साइड बी सी का हाफ है, E F equal to half B C. इसमें हम लोग कंस्ट्रक्शन करेंगे through C, draw line segment parallel to A B. C से होते हुए एक लाइन सेगमेंट हमको ड्रा करना है, जो यहाँ पे मैंने किया हुआ है, जो पैरेलल होगा किसके, ए बी के, इसके पैरेलल होगा। एंड एक्सटेंड ई एफ, और ई एफ को आगे बढ़ाना है, और ये जो लाइन सेगमेंट हमने ड्रा किया है उसमें जाके जो ई एफ है ना वो डी पे मिल रहा है, to meet this line at D. ठीक है, इसके आगे देखिए जो प्रूफ करना है हमने डिस्कस कर लिया है कि since A B parallel C D, यहाँ पे ए बी जो है ना, ये वाला ए बी वो किसके पैरेलल है, सी डी के, है ना। एक डायग्राम मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, उससे देख लेते हैं। तो ये जो ए बी है वो पैरेलल है किसके, सी डी के, और ये जो ई डी है यहाँ पे क्या है, ट्रांसवर्सल है, मतलब दो पैरेलल लाइन को ये काट रहा है। तो उसके कारण क्या होगा, ए वाला जो एंगल है, angle C D F equal होगा एंगल ए ई एफ के, ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल होगा। तो इसको यहाँ पे मैंने लिखा है कि angle A E F parallel angle C D F alternate angles, ये इक्वेशन वन दे दीजिए। अब ये दोनों ट्रायंगल में देखिए, in triangle A E F and triangle C D F, triangle A E F में और ट्रायंगल सी डी एफ में ये जो एंगल हैं, angle E F equal to angle C D F है ना, इक्वल हो गए क्योंकि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हैं, फ्रॉम वन लिख देंगे इसको। दूसरा जो एंगल है ए एफ ई इक्वल हो जाएगा एंगल सी एफ डी के, ये दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल हैं। उसके बाद देखिए ए एफ, ये जो ए एफ साइड है वो बराबर होगा एफ सी के या सी एफ के, A F equal to C F, क्योंकि एफ जो है ना मिड पॉइंट है किसका, साइड ए सी का, as F is mid point of A C. अब उसके कारण क्या हो गया कि दोनों ट्रायंगल जो है ना, triangle A E F congruent हो गया ट्रायंगल सी डी एफ के। रूल क्या है, एंगल एंगल साइड रूल से। अब मान लीजिए दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए तो क्या क्या इसमें और इक्वल हो जाएगा, ई ए जो है, ई और ए इक्वल हो जाएगा किसके, डी सी के, corresponding part of congruent triangle से। साथ ही साथ यहाँ पे देखिए ई एफ भी इक्वल हो जाएगा एफ डी के।
तो एफ जो है ना मिड पॉइंट ए सी का भी होगा और लाइन सेगमेंट ई डी का भी होगा। इसको आगे जाके यूज करेंगे हम लोग। अब यहाँ पे देखिए ई ए जो है ना इक्वल है किसके, ई बी के, ई ए इक्वल है ई बी के, क्योंकि ई मिड पॉइंट है ए बी का। तो हम इसको रिप्लेस करेंगे तो E B equal to D C हो जाएगा। तो ई बी जो है ना वो डी सी के इक्वल हो गया। अब इसमें क्या है कि now E B C D, जो ई बी सी डी है उसमें हम लोगों को क्या मिला कि ई बी पैरेलल है डी सी के, ई बी पैरेलल हो गया डी सी के और ई बी बराबर भी है डी सी के। मतलब क्या हो गया कि जो ई बी सी डी है वो पैरेललोग्राम है, है ना। इसका रूल क्या होता है पैरेललोग्राम का कि thus one pair of opposite sides is equal to equal and parallel, hence E B C D is a parallelogram. इस तरह से समझ में आ गया आप लोगों को। अब जब ये पैरेललोग्राम है तो इसमें क्या होगा, since opposite sides of a parallelogram are parallel, तो इसके अपोजिट साइड्स जो है ना पैरेलल होते हैं। इसका मतलब क्या होगा कि E D parallel B C, जो ई डी है वो पैरेलल होगा बी सी का, है ना। मान लीजिए ई बी पैरेलल है सी डी का, तो ई डी भी पैरेलल होगा बी सी का। अब जब ई डी पैरेलल है बी सी का तो ई एफ जो कि ई डी का हाफ है वो भी पैरेलल होगा बी सी का, है ना। तो इसी को यहाँ पे लिख दिए हैं कि E D parallel B C so that E F parallel B C, hence proved. तो इसका जो पहला पार्ट है वो प्रूव हो गया। अब इसका दूसरा पार्ट देखते हैं। अब देखिए ई बी सी डी जो पैरेललोग्राम, ई बी सी डी एक पैरेललोग्राम है, तो ई डी पैरेलल होगा बी सी का और ई एफ पैरेलल है बी सी का, इसको हम प्रूव कर चुके हैं। अब इसमें देखिए ई डी, जो ई डी है वो किसके इक्वल होगा बी सी का। इसका रीजन क्या है, इसका रीजन है कि A B C, E B C D is a parallelogram so its opposite sides are equal. E B C D जो है ना एक पैरेललोग्राम है तो उसके अपोजिट साइड इक्वल होते हैं। अब मान लीजिए ई डी इक्वल हो गया बी सी का तो इसका हाफ भी इक्वल होगा, तो half E D equal to half B C. अब हाफ ई डी किसके इक्वल है, ई एफ के इक्वल है, हम प्रूव कर चुके हैं, तो E F equal to half B C, है ना, क्योंकि half E D equal to E F. तो जो सेकेंड पार्ट है वो भी इसका प्रूफ हो गया, हेंस प्रूव्ड। सेकेंड पार्ट क्या था, ये जो साइड ई एफ है ना वो हाफ होगा किसका, बी सी का, ठीक है। तो आशा करता हूँ क्वेश्चन काफ़ी अच्छे से आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
क्वेश्चन एट है, in the given figure A B is a diameter of the circle with centre O. नीचे में एक फिगर दिया हुआ है जिसमें ए बी एक डायमीटर है एक सर्कल का जिसका सेंटर ओ है। A C and B D produced meet at E and angle C O D equal to forty degree, calculate angle C E D. तो इसमें ए सी और बी डी को आगे बढ़ा के मिलाया गया है ई पे और एंगल सी ओ डी यहाँ पे 40 डिग्री है, तो हमको एंगल सी ई डी को फाइंड आउट करना है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए ये जो एंगल दिया हुआ है यहाँ पे ये 40 डिग्री दिया हुआ है और हमको इस एंगल को फाइंड आउट करना है।
क्वेश्चन 8 दिखने में काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन है बहुत इजी। इसमें दो थ्योरम आपको बहुत अच्छे से समझना है। इसमें थ्योरम एक है कि the angle subtended by an arc of a circle at its centre is twice the angle it subtends anywhere on the circle circumference. तो मान लीजिए सर्कल में किसी आर्क से हम सेंटर पे कोई एंगल सबटेंड कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे आर्क सी डी है, इस एंगल सबटेंड कर रहे हैं सी ओ डी। तो मान लीजिए यही जो आर्क है सर्कल के किसी दूसरे पॉइंट पे जो कि सर्कमफेरेंस पे होगा, अगर एंगल सबटेंड करता है तो सेंटर के एंगल का हाफ होगा। ये थ्योरम हमने अच्छे से समझा है, उसको यहाँ पे यूज करेंगे। सेकेंड इसमें है कि जो एंगल होता है सेमी सर्कल का, जैसे यहाँ पे देखिए ए बी डायमीटर है, तो ए बी जो एंगल सबटेंड करेगा वो हमेशा क्या होगा, 90 डिग्री होगा या परपेंडिकुलर होगा, है ना। ये दो थ्योरम इसको हम यूज करेंगे यहाँ पे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें गिवन क्या है, angle C O D equal to 40 degree है, हमको फाइंड आउट करना है एंगल सी ई डी, इस एंगल को हमको फाइंड आउट करना है। अब जैसे मैंने बताया वही है एंगल सी बी डी, ये जो एंगल सी बी डी है equal to half C O D equal to 20 degree. Reason वही है, the angle subtended by an arc of a circle at its centre is twice the angle it subtends anywhere on the circle circumference. अब उसके बाद ये जो ट्रायंगल जैसे मैंने बताया राइट ट्रायंगल होगा, कौन सा triangle, E C B, E C B, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, एंगल बी सी ई, जो एंगल बी सी है प्लस एंगल सी बी डी है प्लस एंगल सी ई डी है, माने ये तीनों एंगल इस ट्रायंगल के equal to 180 degree, angle sum property of a triangle. और ये जो एंगल है ई सी बी ये 90 डिग्री क्यों हो रहा है, जैसे मैंने बताया कि एंगल ए सी बी ये वाला एंगल 90 डिग्री है, angle in a semi circle, semi circle का एंगल है, तो ये दोनों एंगल लीनियर पेयर बनाते हैं। तो angle A C B plus angle B C equal to 180 degree linear pair से, ए सी बी 90 डिग्री है तो बी सी ई भी 90 हो जाएगा, क्योंकि 180 माइनस 90 90, ठीक है। ये समझ में आ गया ये वाला जो एंगल राइट एंगल क्यों हुआ। उसके बाद देखिए यहाँ पे ऐड करेंगे तो जो एंगल सी बी डी है वो 20 डिग्री है, हमने निकाल लिया है, तो 90 plus 20 plus angle C D equal to 180 degree.
जब इसको ट्रांसफ़र करेंगे हम लोग तो ये हो जाएगा 180 eighty minus one hundred ten equal to seventy degree. तो इसका आंसर क्या आ गया, angle C E D equal to seventy degree. तो बच्चों इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से आप लोग समझ लीजिएगा, इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है और आएगा तो आपको बहुत हार्ड जाने वाला है, क्योंकि देखने में मैंने सॉल्व किया है तो ईजी लग रहा है, लेकिन इतना ईजी क्वेश्चन है नहीं है।
क्वेश्चन 9 है, in the given figure A B C D is a cyclic quadrilateral. यहाँ पे नीचे में एक फिगर अभी आपको दिखाऊंगा मैं, जो कि एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का है, in which angle A equal to two x plus four degree, angle B equal to x plus ten degree, angle C equal to four y minus four degree and angle D equal to five y plus five degree. Find the values of x and y, इसमें एक्स वाई के वैल्यू को फाइंड आउट करना है। Hence find the measure of each angle. उसके बाद जो एंगल हैं ए बी सी और डी, उस सब के मेजरमेंट को फाइंड आउट करना है। तो देख लीजिए यहाँ पे फिगर में किस प्रकार से है। यहाँ पे ए का जो एंगल है two x plus four degree है, बी जो है वो एक्स प्लस टेन डिग्री है, C four y minus four degree है और डी जो है ना five y plus five degree है।
बच्चों क्वेश्चन 9 का जो सॉल्यूशन है ना वो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के एक प्रॉपर्टी पे डिपेंड करता है कि किसी साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के जो अपोजिट एंगल होते हैं, जैसे इसमें एंगल ए और एंगल सी है, एंगल बी और एंगल डी है, इनका जो सम है ना 180 डिग्री होता है। तो यहाँ पे गिवन क्या है, angle A equal to two x plus four degree, angle B equal to x plus ten degree और angle C equal to four y minus four degree और angle D equal to five y plus five degree. तो उस प्रॉपर्टी को यूज करेंगे। So in a cyclic quadrilateral angle B plus angle D equal to 180 degree, angle A plus angle C equal to 180 degree और इसका रीजन क्या है, the sum of either pair of opposite angles is 180 degree. अब इसमें जब वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ पे देखिए x plus ten plus five y plus five equal to one hundred eighty degree. तो इसको सॉल्व करेंगे तो x plus five y equal to one hundred eighty minus fifteen equal to one hundred sixty five degree. तो इक्वेशन 1 मिल गया हम लोगों को। सेकेंड में वैल्यू पुट करेंगे angle A plus angle C का, तो two x plus four plus four y minus four equal to one hundred eighty. तो यहाँ पे plus four minus four cancel हो गया, तो क्या मिला अपने को two x plus four y equal to one hundred eighty. इसमें टू कॉमन निकाले हम लोग, तो x plus two y equal to one eighty by two equal to ninety. अब इसमें क्या करेंगे, subtracting equation 2 from equation 1। Equation 2 को इक्वेशन 1 से हम लोग सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक्स प्लस फाइव वाई जो इक्वेशन 1 में है minus x minus two y जो इक्वेशन 2 का है equal to one sixty five minus ninety. तो one sixty five minus ninety seventy five होता है, यहाँ से एक्स एक्स से कैंसिल आउट हो गया, तो three y equal to seventy five, तो y equal to seventy five by three equal to twenty five. तो यहाँ पे देखिए वाई का वैल्यू अपने को क्या मिला 25। अब वाई के वैल्यू को पुट करेंगे, putting y equal to twenty five in equation two, equation two में तो ये हो जाएगा X plus two into twenty five equal to ninety, तो x equal to ninety minus fifty equal to forty. ठीक, तो देखिए यहाँ पे एक्स और वाई का हम लोगों को वैल्यू मिला, ये भी क्वेश्चन में पूछा हुआ है तो इसको अलग से लिखिएगा यहाँ पे कि x equal to forty and y equal to twenty five, ये एक आंसर है। अब सेकेंड पोर्शन में चलते हैं क्वेश्चन में कि सारे के सारे एंगल के वैल्यू को पूछा है। तो ए इक्वल टू है टू एक्स प्लस फोर, तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू फोर्टी डालेंगे तो two into forty plus four, इसको सॉल्व करेंगे तो फोर्टी टू जा एट्टी और फोर एट्टी फोर। बी में जाएंगे तो एक्स प्लस टेन, तो forty plus ten equal to fifty. C में जाएंगे तो फोर वाई माइनस फोर, तो four into twenty five minus four equal to hundred minus four equal to ninety six degree. और डी में जाएंगे तो फाइव वाई प्लस फाइव, तो five into twenty five plus five, तो ट्वेंटी फाइव फाइव जब one hundred twenty five plus five one thirty. तो देखिए चारों वैल्यू मिल गए एंगल के हम लोग को। अब इसको चेक कर सकते हैं, इसका सम जो है ना थ्री सिक्सटी आना चाहिए, क्योंकि sum of all angle of quadrilateral three sixty होता है। तो A plus B plus C plus D, तो eighty four plus fifty plus ninety six plus one thirty equal to कितना हो गया थ्री हंड्रेड सिक्सटी। मतलब हम लोग का आंसर जो है बिल्कुल सही है।
क्वेश्चन टेन है, a right circular cone is 3.6 centimetre high and the radius of its base is 1.6 centimetre. तो देखिए एक राइट सर्कुलर कोन है जिसका हाइट जो है 3.6 सेंटीमीटर है और रेडियस उसके बेस का 1.6 सेंटीमीटर है। It is melted and recast into a right circular cone, और वापस इसको मेल्ट करके रिकास्ट किया जाता है सेम उसी टाइप के शेप में, मतलब राइट सर्कुलर कोन में, हैविंग बेस रेडियस 1.2 सेंटीमीटर, और जिसका बेस रेडियस जो है ना 1.2 सेंटीमीटर है। फाइंड इट्स हाइट, तो इसके हाइट को हम लोगों को फाइंड आउट करना है।
देखिए क्वेश्चन टेन में दो कोन हैं, एक कोन पहले वाला है और एक कोन बाद वाला है। तो दोनों के लिए हम लोग पहले जो जितने पैरामीटर हैं उसको लिख लेंगे, जैसे कि रेडियस है, हाइट है। तो देखिए कैसे लिखेंगे कि let height of cone which is given is, जो कोन पहले दिया हुआ है एच वन है उसका height, and radius equal to R one and volume equal to V one. तो तीन चीज़ हमने पहले वाले कोन का मान लिया है, हाइट एच वन है, रेडियस आर वन है और वॉल्यूम जो है ना वो वी वन है। And after melting new cone's radius, melt होने के बाद जो नया कोन बन रहा है राइट सर्कुलर कोन, उसका रेडियस आर टू मान रहे हैं and height equal to H two and volume equal to V two. तो हमने दो चीज़ मान लिया, पहले वाले का और सेकंड वाले का। अब क्वेश्चन में जो दिया है उसको लिख लेंगे। From question it is given that, question में क्या दिया है, H one equal to three point six centimetre, जो पहले वाला कोन है उसका हाइट थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर है, आर वन जो है पहले वाले का रेडियस बेस का वन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर है, और आर टू इक्वल टू जो सेकेंड वाला कोन है उसका रेडियस वन पॉइंट टू सेंटीमीटर है, and H two equal to इसको फाइंड आउट करना है सेकेंड वाले के हाइट को।
अब देखिए जो पहले वाला कोन है उसी को पिघला के दूसरा बनाया जा रहा है, तो दोनों का वॉल्यूम जो है ना इसमें सेम होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे कि both cones volume will be the same. तो V one equal to V two, cone का वॉल्यूम होता है one by three pi R square H. तो पहले वाले का जो वॉल्यूम होगा one by three pi R one square H one equal to हो जाएगा one by three pi R two square H two. तो यहाँ पे देखिए one by three pi one by three pi दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, इक्वल है तो। तो एच टू इक्वल टू क्या होगा, R one square H one divided by R two square. अब यहाँ पे देखिए आर वन का वैल्यू पुट करेंगे तो one point six into one point six into three point six divided by R two का वैल्यू पुट करेंगे तो one point two into one point two, यहाँ पे एच वन का वैल्यू थ्री पॉइंट सिक्स है। अब आगे जाके इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए जो डेसिमल इक्वल इक्वल है तो डेसिमल आउट हो जाएगा, तो sixteen into sixteen divided by twelve into twelve. अब इसको कैंसिल करेंगे फोर से, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन इंटू थ्री पॉइंट सिक्स। अब आगे जाके सॉल्व करेंगे तो देखिए हो जाएगा फोर फोर जा sixteen into three point six divided by nine, और थ्री पॉइंट सिक्स को नाइन से डिवाइड करेंगे तो जीरो पॉइंट फोर, और सिक्सटीन को जीरो पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, तो सिक्स पॉइंट फोर सेंटीमीटर हम लोगों को क्या मिलेगा, यहाँ पे हाइट मिलेगा जो सेकेंड वाला कोन है उसका। तो इसके आंसर को यहाँ पे लिख देंगे, so height of new cone equal to six point four centimetre. ये क्या है, इसका आंसर है।
सेक्शन सी में क्वेश्चन इलेवन है, factorise x cube minus twenty three x square plus one hundred forty two x minus one hundred twenty. तो इसको फैक्टराइज करना है अपने को फैक्टर थ्योरम से।
इस पॉलिनोमियल का फैक्टराइजेशन करने के लिए रिमाइंडर थ्योरम से सबसे पहले जो 120 है उसके जो पॉसिबल फैक्टर्स हैं उसको हम लोग लिख लेंगे। तो देखिए यहाँ पे लिखेंगे कि let P x equal to x cube minus twenty three x square plus one hundred forty two x minus one hundred twenty. Look for all the factors, सारे फैक्टर को देखेंगे आप 120 का, तो 120 के यहाँ पे फैक्टर होंगे plus minus one, plus minus two, plus minus three, plus minus four, plus minus five, plus minus six, plus minus eight, plus minus ten, plus minus twelve, plus minus fifteen, plus minus twenty, plus minus twenty four, plus minus thirty और प्लस माइनस सिक्सटी। यहाँ पे एक फैक्टर और होगा वो है प्लस माइनस फोर्टी, है ना, क्योंकि फोर्टी थ्री जब भी वन हंड्रेड ट्वेंटी होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे वन पुट करेंगे। जब ये वन को पुट करते हैं यहाँ पे तो वन का cube minus twenty three into one square plus one hundred forty two into one minus one hundred twenty. जब इसको सॉल्व करेंगे हम लोग तो हम लोगों को जीरो मिल रहा है। तो अगर p का वैल्यू वन पुट करने पे हम लोगों को जीरो मिल रहा है, मतलब यहाँ पे फैक्टर इसका होगा x माइनस वन, है ना। तो दस x minus one is a factor of P x. इस पॉलिनोमियल का फैक्टर क्या मिला, एक्स माइनस वन। अब लॉन्ग डिवीजन मेथड से हम लोग डिवाइड करेंगे एक्स माइनस वन को जो गिवन पॉलिनोमियल है उससे, x cube minus twenty three x square plus one hundred forty two x minus one hundred twenty से। तो देखिए इसको डिवाइड करने का एक बहुत बेसिक सा रूल है, उसको हमेशा आप फॉलो करिएगा, नहीं तो मिस्टेक हो सकता है। ये जो टर्म है उससे डिवाइड करिएगा जो डिवाइजर है उसके फर्स्ट टर्म को, तो x cube divided by x, x square आ गया। तो एक्स स्क्वायर को सबसे पहले हम लोग क्यूसेंट में लिखेंगे यहाँ पे। तो ये जो एक्स स्क्वायर है उसको फिर मल्टीप्लाई करेंगे जो डिवाइजर है उससे, तो यहाँ पे x cube minus x square मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए साइन चेंज हो जाता है तो ये माइनस हो गया प्लस हो गया, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा। अब ये दोनों यहाँ पे minus twenty three x square और प्लस एक्स स्क्वायर, तो minus twenty two x square हो जाएगा। फिर इसको नीचे उतार लेंगे तो plus one hundred forty two x. अब यहाँ पे देखिए minus twenty two x square को फिर से डिवाइड करेंगे किसके, डिवाइजर के फर्स्ट टर्म से एक्स से। तो यहाँ पे क्या मिला, माइनस ट्वेंटी टू एक्स मिला। उसको यहाँ पे क्यूसेंट में लिख देंगे फिर से कि माइनस ट्वेंटी टू एक्स, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे एक्स माइनस वन से। तो जब एक्स माइनस वन से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे minus twenty two x square plus twenty two x आ गया। अब ये माइनस का यहाँ पे प्लस हो गया और प्लस का माइनस हो गया, तो कैंसिल आउट हो गया ये दोनों। अब यहाँ पे देखिए plus one hundred forty two x minus twenty two x, इसको सॉल्व करेंगे तो one hundred twenty x minus one twenty. फिर यहाँ पे जो वन हंड्रेड ट्वेंटी एक्स है उसको डिवाइड करेंगे जो डिवाइजर है उसके फर्स्ट टर्म एक्स से, तो यहाँ पे वन ट्वेंटी मिला और वन ट्वेंटी को फिर यहाँ पे क्यूसेंट में लिख देंगे। फिर वन ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करेंगे एक्स माइनस वन से, तो one twenty x minus one hundred twenty, तो यहाँ पे पूरा ये जीरो आ गया। तो यहाँ पे जो हम लोगों को क्यूसेंट मिला इसका x square minus twenty two x plus one hundred twenty, ठीक है। तो इसको यहाँ पे लिख लेंगे, देखिए दस x cube minus twenty three x square plus one hundred forty two x minus one hundred twenty equal to एक ब्रैकेट में एक्स माइनस वन और सेकेंड में जो क्यूसेंट है x square minus twenty two x plus one hundred twenty. अब इसको मिड टर्म स्प्लिट कर देंगे। तो मिड टर्म स्प्लिट में क्या होता है कि जो प्लस वन ट्वेंटी है वो मिड टर्म के प्रोडक्ट का वैल्यू होना चाहिए और मिड टर्म का स्प्लिट ऐसा होना चाहिए कि सम करें तो मिड टर्म आ जाए। तो यहाँ पे देखिए minus twelve x minus ten x, तो minus twelve into minus ten करेंगे तो प्लस वन ट्वेंटी आता है, ये हमको जो चाहिए वही। अब इसको आगे जाके सॉल्व करेंगे हम लोग, तो यहाँ पे देखिए एक्स माइनस वन, यहाँ से एक्स कॉमन आ गया तो x minus twelve minus ten common आ गया तो एक्स माइनस ट्वेल्व, इन दोनों में एक्स माइनस ट्वेल्व कॉमन है तो इसको यहाँ पे कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पे x minus one x minus twelve, बाकी क्या बचा एक्स माइनस टेन, वही इसका इस पॉलिनोमियल का फैक्टराइजेशन है।
सेक्शन सी में क्वेश्चन इलेवन का आर है factorise under root two x square plus nine x plus four under root two.
Eleven के आर में जो फैक्टराइज है under root two x square plus nine x plus four under root two, तो देखिए इसको सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, जो इसका स्टैंडर्ड फॉर्म है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का x square plus b x plus c से कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है ये यहाँ पे है वो अंडर रूट टू है ना, ये क्या है, ए है, और ये बी है जो एक्स का कोफिशिएंट है, और जो कांस्टेंट टर्म है सी वो फोर अंडर रूट टू है। तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट है ए और सी का, उसको मिड टर्म को स्प्लिट करके हमको लाना रहता है। इन दोनों का प्रोडक्ट हो जाएगा root two into four under root two equal to eight. तो मिड टर्म नाइन है तो नाइन को स्प्लिट करेंगे तो एट प्लस वन, तो एट वन जा एट है ना। तो इसी प्रकार से हम लोग मिड टर्म को स्प्लिट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, under root two x square plus eight x plus x plus four under root two. अब यहाँ पे एट एक्स को स्प्लिट करेंगे जिससे अंडर रूट टू एक कॉमन निकले, तो यहाँ पे four x into under root two into under root two, क्योंकि under root two into under root क्या होता है, अंडर रूट टू टू होता है, तो टू को मैंने यहाँ पे स्प्लिट किया है। और यहाँ पे देखिए वन कॉमन लेंगे, x plus four under root two आ जाएगा। और इन दोनों में अंडर रूट टू एक्स को कॉमन ले रहे हैं हम लोग, तो अंदर क्या बचेगा, x plus four under root two plus one को कॉमन ले रहे हैं तो x plus four under root two. तो यहाँ पे देखिए x plus four under root two को कॉमन लेना है इन दोनों में, तो यहाँ पे हमने कॉमन ले लिया, यहाँ पे क्या बचा, under root two x plus one, यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन ट्वेल्व है, divide the polynomial three x to the power four minus four x cube minus three x minus one by x minus one. तो इसमें जो गिवन पॉलिनोमियल है three x to the power four minus four x cube minus three x minus one को डिवाइड करना है एक्स माइनस वन से।
क्वेश्चन ट्वेल्व जो है ना वो पॉलिनोमियल में डिवीजन के ऊपर है, लॉन्ग डिवीजन मेथड है। तो यहाँ पे देखिए पॉलिनोमियल को बीच में लिख देंगे, जो साइन होता है डिवीजन का उसमें three x to the power four minus four x cube minus three x minus one, divide कर रहे हैं, जो डिवाइजर है वो एक्स माइनस वन है। तो जो रूल है इसके पहले क्वेश्चन में मैंने बताया है कि जो यहाँ पे जिससे डिवाइड करना रहता है उसको यहाँ पे लिख देंगे, पॉलिनोमियल का जो फर्स्ट टर्म है उसको उसको डिवाइड करेंगे जो डिवाइजर है उसके फर्स्ट टर्म से। तो three x to the power four divided by x equal to three x cube. और ये जो थ्री एक्स क्यूब है ना वही जो क्यूसेंट है उसका फर्स्ट टर्म यहाँ पे होगा, तो यहाँ पे थ्री एक्स क्यूब लिख देंगे। अब थ्री एक्स क्यूब को मल्टीप्लाई करेंगे जो डिवाइजर है एक्स माइनस वन से, तो ये हो जाएगा three x cube into x, तो three x to the power four और minus three x to the power three. तो देखिए दोनों कैंसिल आउट हो गया और ये माइनस का प्लस हो गया, तो minus four x cube plus three x cube, तो माइनस एक्स क्यूब आया और माइनस थ्री एक्स यहाँ पे नीचे आ गया। अब माइनस एक्स क्यूब को डिवाइड करेंगे हम लोग, ये जो डिवाइजर है उसके फर्स्ट टर्म एक्स से, तो minus x cube divided by x equal to minus x square. ये जो माइनस एक्स स्क्वायर है उसको यहाँ पे लिख देंगे। अब माइनस एक्स स्क्वायर को फिर मल्टीप्लाई करेंगे किससे, ये जो डिवाइजर है उससे, तो minus x square into x, तो माइनस एक्स क्यूब और माइनस वन into minus x square, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो प्लस एक्स स्क्वायर, इसका साइन चेंज हो जाएगा तो माइनस का प्लस हो गया तो यहाँ पे कैंसिल आउट हो गया है, और माइनस थ्री एक्स और माइनस एक्स स्क्वायर, तो माइनस एक्स स्क्वायर बड़ा है तो इसको पहले लिख देंगे, फिर माइनस थ्री एक्स को लिखेंगे। अब देखिए नया जो यहाँ पे टर्म आ गया माइनस एक्स स्क्वायर आ गया, तो माइनस एक्स स्क्वायर को फिर डिवाइड करेंगे एक्स से, इक्वल टू क्या आएगा माइनस एक्स, इसको लिखेंगे हम लोग क्यूसेंट में माइनस एक्स, इसको मल्टीप्लाई करेंगे एक्स माइनस वन से, तो minus x into x minus one, तो माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस माइनस प्लस एक्स, तो यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर और plus x square cancel out हो गया। ये जो माइनस थ्री एक्स है और माइनस एक्स है तो minus three x minus x minus four x हो गया। अरे जो माइनस वन है इसको हम इसके बगल में लिख लेंगे। अब यहाँ पे देखिए माइनस फोर एक्स को डिवाइड करेंगे एक्स से, तो माइनस फोर एक्स और एक्स कट हो गया, क्या मिला अपने को माइनस फोर। तो यहाँ पे जो माइनस फोर है ना उसको फिर से हम लोग लिख देंगे कहाँ पे, जो क्यूसेंट है उसमें, और डिवाइजर से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए ये हो जाएगा minus four x plus four, तो माइनस का प्लस हो गया तो कैंसिल आउट हो गया, तो minus one minus four equal to minus five, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा hence the remainder is minus five.
Case based question पे आ चुके हैं। केस स्टडी वन है, thirty number question. Mathematics teacher of a school took his ninth standard students to show a temple nearby school. He narrated the facts of temple to students regarding construction. The pillars of a temple are cylindrically shaped. तो देखिए इसमें जो पिलर हैं इस टेम्पल में वो सिलेंड्रिकल शेप में है, ठीक है। मेन चीज़ ये सिलेंड्रिकल के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है। उसके बाद इसमें बोलता है in each pillar has a circular base of radius twenty centimetre. तो जैसे सिलेंडर में होता है हर पिलर का जो सर्कुलर बेस है उसका रेडियस ट्वेंटी सेंटीमीटर है एंड हाइट टेन मीटर, लेकिन हाइट इसका टेन मीटर है, याद रखिएगा ना, रेडियस ट्वेंटी सेंटीमीटर में है और हाइट टेन मीटर में है, तो दोनों को एक यूनिट में लाना होगा। तो इसमें क्वेश्चन ये है find the volume of each cylinder, कि हमको प्रत्येक सिलेंडर का वॉल्यूम फाइंड आउट करना है।
अब थर्टीन के में देखिए क्या गिवन है, रेडियस ऑफ सिलेंड्रिकल पिलर। जो सिलेंड्रिकल पिलर क्वेश्चन में बताया हुआ है उसका radius r equal to twenty centimetre है और हाइट एच इक्वल टू जो है ना टेन मीटर है। तो देखिए दोनों में अंतर है, ये सेंटीमीटर में है मीटर में है, तो यहाँ पे सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे तो twenty centimetre equal to zero decimal two metre, ठीक। अब वॉल्यूम निकालेंगे इसका एक पिलर का, तो V equal to pi r square h होता है क्योंकि सिलेंड्रिकल शेप में है, तो पाई का वैल्यू रखेंगे three point one four multiplied by zero point two multiplied by zero point two into ten. इसको सॉल्व करेंगे तो टू टू जा four, zero point zero four into ten into three point one four, तो zero point zero four into ten zero point four हो जाएगा इंटू थ्री पॉइंट वन फोर। इसको जाके सॉल्व करेंगे तो हमको आंसर मिलेगा One decimal two point two five six metre cube, ठीक है। तो ये पहला जो पार्ट है क्वेश्चन का उसका आंसर होगा। वॉल्यूम ऑफ ईच सिलेंडर कितना है, one decimal two five six metre cube. इसका सेकेंड देखते हैं। सेकेंड में पूछता है कि जो 14 पिलर्स हैं उसमें कितने कंक्रीट लगेगा, कंक्रीट का मिक्सचर लगेगा करके। तो ये इक्वल होगा 14 पिलर के वॉल्यूम के, जितना वॉल्यूम होगा उतना मिक्सचर लगेगा। तो उसी को यहाँ पे लिखेंगे कि concrete mixture required for 14 such pillars equal to volume of 14 pillars. तो 14 इंटू जो वॉल्यूम है 1.256 को मल्टीप्लाई कर देंगे। इसको मल्टीप्लाई करने पे आंसर मिलेगा हम लोगों को 17.6 मीटर क्यूब, ठीक है। तो इतना मिक्सचर जो है ना 17.6 मीटर क्यूब मिक्सचर हम लोगों को कंक्रीट का लगेगा 14 पिलर्स को बनाने के लिए।
केस बेस में क्वेश्चन नंबर 14 है, an organisation selected 2400 families at random and surveyed them to determine a relationship between the income level and the number of vehicle in a family. The information gathered is listed in the table below. तो एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसने 2400 फैमिलीज को रेंडमली सेलेक्ट किया और सर्वे किया यह पता लगाने के लिए कि क्या रिलेशन है इनकम लेवल के ऊपर और नंबर ऑफ व्हीकल जो फैमिली में है उसके ऊपर। तो जो इन्फॉर्मेशन उन्होंने गैदर किया उसका लिस्ट जो है ना यहाँ पे टेबल में दिया हुआ है। तो देखिए जो मंथली इनकम है यहाँ पे वो लेस देन 2000 25,000 है। तो नंबर ऑफ व्हीकल आप यहाँ पे ग्राफ में देख सकते हैं 0 10 है, 1 160 है और 225 है, 3 आर मोर जो है ना 0 है। तो इस टाइप से पूरा टेबल यहाँ पे दिया हुआ है। अब क्वेश्चन देखते हैं कि suppose a family is chosen at random, एक फैमिली को हम रेंडमली चूज कर रहे हैं, find the probability that the family chosen is. तो हम प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट करना है। पहला है earning 25,000 to 30,000 per month and owning exactly 2 vehicles. तो देखिए 25,000 से 30,000 के इनकम वाले फैमिली में एग्जैक्टली 2 इनकम ओन करने के जो नंबर हैं वो कितने हैं। तो यहाँ पे देखिए नंबर हैं 27 है ना, ये वाला नंबर होगा ये 27, क्योंकि ये वाला रेंज जो है ना 25,000 और 30,000 के बीच में है। इसका भी है earning 40,000 और more per month and owning exactly 1 vehicle. कैसे फैमिलीज कितने होंगे, उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होगी जो ओन कर रहे हैं केवल केवल एक व्हीकल, लेकिन उनका इनकम जो है ना 40,000 या उससे ज़्यादा है। तो यहाँ पे देखिए 40,000 आर मोर में एक व्हीकल ओन करने वाले जो फैमिलीज है ना वो 579 है, ठीक है।
अब इसके में देखिए जो नंबर ऑफ फैमिली सर्वेड है, कितने फैमिलियों का सर्वे हुआ है, 2400 है। और number of families earning 25,000 to 30,000 per month and owning exactly 2 vehicles. और जो नंबर ऑफ फैमिलीज जिनका अर्निंग जो है ना 25,000 से 30,000 है और एग्जैक्टली 2 व्हीकल्स जो ओन कर रहे हैं उनका जो संख्या है नंबर है 27 है। तो यहाँ पे फार्मूला क्या होता है कि probability of an event equal to Number of event, number of favourable event की जो फेवरेबल इवेंट होता है उसको ऊपर में लिखते हैं और टोटल नंबर ऑफ इवेंट को हम लोग नीचे में लिखते हैं, N E divided by N T. तो यहाँ पे देखिए number of favourable event exactly two vehicles वाला 27 है, इसको डिवाइड करेंगे, जो टोटल नंबर ऑफ यहाँ पे इवेंट है वो है 2400 उससे। तो इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो 3 से दोनों कटेगा, थ्री नाइन या ट्वेंटी सेवन और थ्री एट या ट्वेंटी फोर, तो इसका आंसर आ जाएगा नाइन डिवाइडेड बाई एट हंड्रेड। ठीक है, तो जो प्रोबेबिलिटी है कि number of family earning 25,000 to 30,000 per month and owning exactly two vehicles होगा नाइन अपान एट हंड्रेड। अब इसमें आंसर बी में इसका देखिए, आंसर बी में पूछ रहा है कि जिनका अर्निंग 40,000 या उससे ज़्यादा हो और एग्जैक्टली वन व्हीकल वो ओन कर रहे हैं। तो यहाँ पे number of families earning 40,000 or more per month and owning exactly one vehicle equal to 579। तो ऐसे जो फैमिलीज हैं उनका जो संख्या है वो 579 है, जिनके पास एग्जैक्टली वन व्हीकल है और जिनका अर्निंग जो है ना 40,000 या उससे ज़्यादा है। फिर फार्मूला लगाएंगे कि probability of event equal to number of favourable event divided by total number of event. तो यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ फेवरेबल इवेंट कितना है, 579 है और टोटल नंबर ऑफ इवेंट जो है ना 2400 है। ये भी 3 से कट जाएगा, थ्री वन या थ्री, टू आ गया, थ्री नाइन या ट्वेंटी सेवन और थ्री थ्री या नाइन और थ्री एट या ट्वेंटी फोर। तो क्या मिला हम लोगों को 193 डिवाइडेड बाई 800। तो किनका प्रोबेबिलिटी है जिनका अर्निंग 40,000 से ज़्यादा है एक महीने में और एग्जैक्टली वन व्हीकल वो ओन कर रहे हैं।